Good morning all of you. तो बच्चों, हम पाठ पढ़ रहे थे ब्रज माधुरी। ब्रज माधुरी के कवि हैं कवि पद्माकर जी, हरिश्चंद्र जी, बेनी जी। आगे पद्य है, सखी हम कहाँ करे कित जाए, बिनु देखे व मोहिनी मूर्ति, नैना नाही अघाए। बैठत उठत शयन सोवत, निश्चलत फिरत सब ठौर, नैनन ते वह रूप रसीलो, टरत न एक पल और। सुमिरन वही ध्यान उनको ही, मुख में उनको नाम, दूजी और नाही गति मेरी, बीनू मोहन घनश्याम। सब ब्रज बरजो परिजन खीझो, हमरे तो अति प्राण, हरिश्चंद्र हम मगन प्रेम रस, सूझत नाही ना आन। इस पद्यांश में कवि ने सखी के मन की दुविधा तथा कृष्ण के प्रति जो प्रेम के भाव हैं उसे वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि सखी हम कहाँ कहाँ करे कित जाए, बीनू देखे व मोहिनी मूर्ति नैना नहीं अघाए, बैठत उठत शयन सोवत निस चलत फिरत सब ठौर। नायिका अपनी सखी से मन की दुविधा का उल्लेख करते हुए कहती है कि हे सखी, मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं, मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं, कृष्ण के मोहनी मूरत को देखे बिना मेरे नयन नहीं भरते हैं। कृष्ण की सुंदर मूर्तियाँ को देखे बिना, उनके सुंदर चेहरे को देखे बिना मेरे नयन जो है नहीं भरते हैं। बैठत उठत शयन सोवत निश्चलत फिरत सब ठौर। बैठते उठते सोते जागते चलते फिरते सब जगह उनका रूप देखने को तरसता है, सब जगह उनके रूप देखने को तरसता है। आगे बात कहा गया, नयनन ते वह रूप रसीलो टरत न एक पल और, सुमिरन वही ध्यान उनको ही, मुख में उनको नाम, दूजी और नहीं गति मेरी, बिनु मोहन घनश्याम। आगे बात कहते हैं, एक पल के लिए भी, एक पल के लिए भी नेत्र उसके ध्यान से हटता नहीं है। हर समय मन में कृष्ण का ही नाम है, कृष्ण के बिना मेरी दूसरी कोई गति नहीं है। सभी ब्रजवासी तथा परिवार के लोग, सब ब्रज बरजो परिजन खीजो, हमरे तो अति प्राण, हरिश्चंद्र हम मगन प्रेम रस सूझत नहीं ना आन। आगे कहते हैं, सभी ब्रजवासी तथा परिवार के लोग मना करते हैं, खींचते हैं कवि कहते हैं कि कृष्ण के प्रेम के अलावा उन्हें और कुछ नहीं सूझता है। कृष्ण के प्रेम के अलावा उन्हें और कुछ दिखता नहीं है। कृष्ण के सुंदर मुख के अलावा उन्हें और कुछ भी दिखाई नहीं देता है। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।